हेलो फ्रेंड्स, aaj ka taja khabar में आप सबों की स्वागत है। jharkhand की तमाम छोटी बड़ी खबरें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। MATRIC INTER का रजिस्ट्रेशन शुरू 2 दिसंबर है फॉर्म भरने की आखिरी तारीख। लेट फाइन के साथ 7 दिसंबर तक भर सकते हैं फॉर्म। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। लेट फाइन के साथ रजिस्ट्रेशन फॉर्म 7 दिसंबर तक भरा जाएगा। यह रजिस्ट्रेशन सत्र 2020-22 के लिए होगा। jharkhand एकेडमिक काउंसिलिंग की तरफ से इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें करीब 7 लाख बच्चों के शामिल होने की उम्मीद जताई जा रही है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, jharkhand में कोरोना 237 मिले नए संक्रमित मरीज, 316 ठीक हुए, 3 मरीजों की मौत। jharkhand के विभिन्न हिस्सों में बुधवार को 237 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों की पहचान हुई। 316 मरीज ठीक भी हुए। इनमें से 161 मरीज रांची से शामिल है। राज्य भर में अब तक 1,07,921 संक्रमितों की पहचान की जा चुकी है। इनमें से 2,242 एक्टिव केस है। वहीं बुधवार को 3 मरीजों की मौत भी हुई। मृतकों में देवघर, हजारीबाग और पश्चिमी सिंहभूम से एक एक मरीज शामिल हैं। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, jharkhand पुलिस की पहल, 36 पेज का बुकलेट जारी किया, लोगों को साइबर क्राइम से बचाने का तरीका बताना है उद्देश्य। jharkhand में तेजी से बढ़ रहे साइबर अपराध को रोकने के लिए jharkhand पुलिस अब लोगों को जागरूक करेगी। jharkhand पुलिस मुख्यालय से 36 पेज का बुकलेट जारी किया है। इसमें साइबर क्राइम के वजहों और साइबर क्राइम से बचने के उपाय के संबंध में जानकारी दी गई है। बुकलेट के उद्देश्य नागरिकों में विभिन्न प्रकार के साइबर अपराध जो उन्हें प्रभावित कर सकते हैं के खतरों के बारे में जागरूक करना और उससे बचने के लिए उपायों के बारे में जानकारी देना है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मास्क के लिए रांची में अभियान। रांची में बिना मास्क के घूमने वाले 301 लोगों का काटा चालान, 1.5 लाख रुपये का जुर्माना वसूला। रांची में मास्क के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए महाअभियान शुरू हो गया है। बिना मास्क के घूमने वालों से 500 रुपये जुर्माना वसूला जा रहा है। पहले ही 301 लोगों से 2.5 लाख रुपये का जुर्माना वसूला गया। यह अभियान ट्रैफिक पुलिस की तरफ से चलाया जा रहा है। डीसी छवि रंजन के निर्देश पर रांची के विभिन्न चौक चौराहों पर अभियान चलाया जा रहा है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, लातेहार में छात्रवृत्ति घोटाला, 1090 छात्रों के नाम पर निकाले गए 1 करोड़, दादा दीदी की उम्र वालों को अल्पसंख्यक बताया। राज्य सरकार के आदेश पर अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति की एसीबी जांच के बीच अब लातेहार में प्री मैट्रिक अल्पसंख्यक छात्रों के नाम पर 1 करोड़ रुपये की छात्रवृत्ति घोटाले का खुलासा हुआ है। मामला कल्याण विभाग के तहत संचालित महुआटांड़ के 3 निजी स्कूलों का है।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, Hemant सरकार का एक साल पूरा, जयंत बोले राज्य सरकार की गलत नीतियों से खजाना खाली, भाजपा जारी करेगी श्वेत पत्र। भाजपा सांसद जयंत सिन्हा ने राज्य सरकार को अयोग्य व दिशाहीन बताते हुए आरोप लगाया कि उनकी गलत नीतियों से राज्य का खजाना खाली हुआ, अर्थव्यवस्था चौपट हो गई। प्रदेश भाजपा मुख्यालय में प्रेस वार्ता में उन्होंने कहा, रघुवर सरकार में 2018-19 की तुलना में 2019-20 के लिए राजस्व प्राप्तियों में 29.7 प्रतिशत की वृद्धि हुई। पूर्ववर्ती सरकार ने भरा खजाना सौंपा था, पर 2020-21 के खराब बजट के कारण कॉम्प्लेक्स में 29.8 प्रतिशत की कमी आई, जिसमें कैपिटल आउटले बत्तीस पॉइंट सैंतीस प्रतिशत गिर गई। विनिर्माण पर खर्च कम हुए। सरकार के एक वर्ष पूरे होने पर भाजपा श्वेत पत्र जारी करेगी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, jharkhand में आठवीं बोर्ड का संशोधित रिजल्ट जारी, चालीस हजार आठ सौ तेरह हुए प्रमोट। आठवीं बोर्ड का संशोधित रिजल्ट jharkhand एकेडमिक काउंसिलिंग ने बुधवार की शाम जारी कर दिया। आठवीं बोर्ड की मुख्य परीक्षा में असफल बयालीस हजार तीन सौ चौबीस परीक्षार्थियों में से चालीस हजार आठ सौ तेरह छात्र छात्राओं को बीस प्रतिशत ग्रेस मार्क्स देकर प्रमोट किया गया। वहीं एक हजार पाँच सौ ग्यारह छात्र छात्रों को बीस प्रतिशत ग्रेस मार्क्स देने के बावजूद निर्धारित तैंतीस प्रतिशत अंक नहीं ला सके। आठवीं बोर्ड की परीक्षा इसी साल जनवरी में हुई थी। इसमें पाँच लाख तीन हजार आठ सौ बासठ परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इसमें से चार लाख इकसठ हजार पाँच सौ अड़तीस परीक्षार्थी पास हुए और बयालीस हजार तीन सौ चौबीस परीक्षार्थी असफल रहे थे। इन परीक्षार्थियों के लिए विशेष परीक्षा का आयोजन किया जाना था। इसके लिए इनसे आवेदन भी लिए गए थे। कोरोना महामारी के कारण इसका आयोजन नहीं किया जा सका। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, राज्य में अब दो फीसद से भी कम मरीज सक्रिय। राज्य में वैसे मरीजों की संख्या लगातार घट रही है जो अब पॉजिटिव है। ऐसे मरीजों की संख्या घटकर अब दो फीसद से भी नीचे हो गई है। राज्य में बुधवार को तीन सौ सोलह मरीज के स्वस्थ होने के बाद सक्रिय मरीजों की संख्या घटकर दो हजार एक सौ चौबीस रह गई। इधर बुधवार को राज्य में सत्रह हजार पाँच सौ तिरानवे लोगों की जांच कोरोना हुई, जिसमें दो सौ सैंतीस संक्रमित पाए गए। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, गुमला, सिमडेगा, चतरा और खूंटी मुख्यालय को रेलवे से जोड़ने का परामर्श। रेल परियोजनाओं को लेकर रांची उच्च स्तरीय कमेटी ने सिमडेगा, गुमला, चतरा और खूंटी जिला मुख्यालय को रेलवे से जोड़ने के लिए प्रयास करने की सलाह दी गई है। कमेटी ने अपनी अनुशंसाएं सौंप दी है, जिसके अनुसार रेल परियोजना पर केंद्र और राज्य की पचास पचास फीसद की भागीदारी लाभदायक नहीं है। कमेटी ने जेआरआईडीसीएल को ऐसी संभावनाएँ तलाशने को कहा है जिसमें कम से कम लागत में अधिक से अधिक लाभ हो। मुख्यमंत्री ने विकास आयुक्त की अध्यक्षता में बनी कमेटी की रिपोर्ट को मंजूरी दे दी है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मैट्रिक और इंटरमीडिएट के राज्य टॉपर्स को सरकार करेगी सम्मानित। मुख्यमंत्री स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार वितरण तथा मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट के विभिन्न बोर्ड की राज्य स्तरीय टॉपर्स को सम्मानित करने के लिए समारोह का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इस दौरान स्वच्छता प्रतियोगिता में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले 119 विद्यालयों को भी पुरस्कृत करेंगे। इस मौके पर राज्य सरकार झारखंड इंटरमीडिएट काउंसिल, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और आईसीएसई बोर्ड की मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा में राज्य स्तर पर पहला, दूसरा और तीसरा स्थान हासिल करने वाले विद्यार्थियों को प्रोत्साहन राशि देकर सम्मानित करेगी। हालाँकि समारोह की तिथि अब तक तय नहीं हुई। बताया जा रहा है कि 29 नवंबर तक या 3 दिसंबर को इस समारोह का आयोजन हो सकता है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, फोन पर प्रलोभन देने के लिए लालू प्रसाद पर राज्य सरकार दर्ज करे आपराधिक मामला। बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा कि फोन पर एनडीए विधायक को प्रलोभन देने के लिए लालू प्रसाद के खिलाफ राज्य सरकार आपराधिक मामला दर्ज करे। बाबूलाल मरांडी ने झारखंड उच्च न्यायालय से इस मामले में संज्ञान लेने की अपील की है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में मास्क पर डिबेट, मंत्री बोले मास्क जरूरी, न भी पहने तो दो गज की दूरी रखें, पर यह कहते हुए खुद ही ऐसा किया। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मंगलवार को रिम्स पहुँचे। यहां निरीक्षण करने के बाद मीडिया से बातचीत में कहा कि मास्क जरूरी है, पर ना पहने तो दो गज की दूरी जरूर रखें। लोगों को एक दूसरे के संपर्क में आने से रोकना होगा। सांसों और शरीर का मिलन नहीं होना चाहिए। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन सभी को करना है। यह पूछे जाने पर कि कई जिलों में मास्क नहीं पहनने पर आठ से दस घंटे के लिए अस्थायी जेल में रखने की तैयारी की जा रही है, इस पर उन्होंने कहा कि इसकी जानकारी मुझे नहीं है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, मौसम का हाल, आज छा सकते हैं बादल, 26 से 27 को हो सकती है बारिश। शहर का न्यूनतम तापमान 14 डिग्री। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार रांची में बुधवार से हल्के बादल छाए रह सकते हैं। 26 और 27 नवंबर को बारिश होने की भी संभावना जताई गई है। शुक्रवार से फिर से मौसम साफ रह सकता है। इस बीच शहर का न्यूनतम तापमान लगभग 14 डिग्री और उच्चतम लगभग 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। रांची में मंगलवार को मौसम साफ रहा।
शहर का न्यूनतम तापमान 10.1 डिग्री और उच्चतम तापमान 26.24 डिग्री दर्ज किया गया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, हर्ष फायरिंग, तिलक समारोह में चली गोली, एक महिला की मौत, परिजन ने किया हंगामा। झरिया के सुदामा डी थाना क्षेत्र में बुधवार को एक तिलक समारोह में हर्ष फायरिंग के दौरान एक महिला की मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति के पैर में गोली लगने से वो जख्मी हो गया। महिला की मौत की सूचना पर जमकर हंगामा हुआ। मृतक के परिजन व कॉलोनी के लोगों ने तिलक समारोह में बने खाने को फेंक दिया, जबकि डेकोरेशन को बर्बाद कर दिया। इसके बाद सड़क जाम कर दिया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, बयालीस दिनों बाद मिली दर्दनाक खबर। चौदह अक्टूबर से लापता तीन युवकों की मिली सिर कटी लाश, ससुर निकला कातिल। खूंटी जिले के अड़की थाना क्षेत्र स्थित पोड़का जंगल से बुधवार को तीन युवकों की सिर कटी लाश बरामद की गई। तीनों युवकों चौदह अक्टूबर से लापता थे। इस हत्याकांड में महिला समेत तीन लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। एसपी आशुतोष शेखर ने बताया कि बंदगांव बाजार जाने की बात कहकर तीनों युवक निकले थे। बाजार से वे सभी साथ गए। एक युवक के ससुराल गए। वहां सभी खा पीकर सोने की तैयारी कर रहे थे। इसी बीच युवक ने सुर सांडे बोदर, कानू राम बोदर और कई लोगों ने तीन युवकों को पकड़कर घर से दूर ले जाकर सिर को धड़ से अलग कर दिया।